Hello everyone, welcome to I K Sir Chemistry Classes. इस वीडियो में मैं common university entrance test UG 2023 के क्वेश्चन पैटर्न एवं उसके मार्किंग पैटर्न की चर्चा करूँगा। लेकिन सबसे पहले हम लोग देखें what is the nature of CUET। जैसा कि हम लोगों ने पहले चर्चा की है कि CUET एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, CBT है, जिसकी परीक्षा कंप्यूटर पर देनी होगी और इसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। प्रत्येक क्वेश्चन में चार ऑप्शन होगा। चार ऑप्शंस में से किसी एक सबसे सही या सही उत्तर को सिलेक्ट करना होगा। सबसे पहले देखें CUET UG 2023 में मार्किंग पैटर्न क्या होगा। यदि हमने किसी प्रश्न का सही उत्तर दिया है तो उसके लिए हमें मिलेगा प्लस फाइव अंक। गलत उत्तर के लिए एक अंक घटा दिया जाएगा, यानी उसका मार्क्स होगा माइनस वन। और यदि हमने किसी प्रश्न का उत्तर नहीं दिया है, अनुत्तरित प्रश्न के लिए जीरो मार्क्स। सही उत्तर के लिए प्लस फाइव, गलत उत्तर के लिए माइनस वन एवं अनुत्तर, अनुत्तरित प्रश्न के लिए जीरो। लेकिन यहाँ पर हम एक छोटा सा ट्रिक बताएँगे। यदि किसी क्वेश्चन के आंसर के मामले में आप 50% से ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं तो उस प्रश्न का उत्तर अवश्य दें, उस प्रश्न को जरूर अटेम्प्ट करें। देखिए, हम लोग कोई विद्यार्थी 10 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करता है by guessing more than 50% confidence. कोई स्टूडेंट 50% से ज़्यादा विश्वास के साथ 10 प्रश्नों का उत्तर करता है, यदि उसमें से 3 प्रश्न भी सही हो गया तो प्लस 15 मार्क्स मिलेगा और 7 गलत हो गया उसके लिए माइनस सात, ओवरऑल मार्क्स प्लस एट। गेस करने पर भी यदि 3 प्रश्न सही हो गया तो प्लस एट नंबर मिलेगा।
यदि बहुत बुरी स्थिति में 10 में से मात्र दो ही प्रश्न के उत्तर सही होते हैं तो उस पर नंबर मिलेगा दो गुना पाँच यानी कि दस, और आठ गलत उत्तर के लिए अंक मिलेगा माइनस आठ। इस स्थिति में भी प्लस दो अंक प्राप्त होंगे। लेकिन यदि किसी प्रश्न का उत्तर का आपको कोई आइडिया नहीं है तो कृपया उस प्रश्न को अटेम्प्ट नहीं करें। सेक्शन वन में लैंग्वेज पेपर होता है, इसमें दो सब सेक्शंस हैं, one A and one B. ये दोनों ही लैंग्वेज पेपर है और दोनों के लिए क्वेश्चन पैटर्न सेम है। टोटल 50 प्रश्न दिए हुए रहेंगे, जिसमें से 40 प्रश्नों का उत्तर देना होगा। लैंग्वेज पेपर चाहे वन ए सेक्शन का हो चाहे वन बी का हो, टोटल 50 क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें से 40 प्रश्नों के उत्तर देना होगा और इसके लिए अलॉटेड टाइम पीरियड है 45 मिनट्स। सेक्शन टू में डोमेन सब्जेक्ट्स होते हैं, इसमें से इन डोमेन सब्जेक्ट्स को छोड़कर बाकी के लिए क्वेश्चन पैटर्न सेम है। 50 प्रश्नों में से 40 प्रश्नों के उत्तर देने होंगे और उसके लिए अलॉटेड टाइम पीरियड 45 मिनट है। लेकिन इन छह डोमेन सब्जेक्ट्स के लिए अलग क्वेश्चन पैटर्न होगा। Accountancy and book keeping, computer science and information practices, economics and business economics, mathematics and applied mathematics, physics and chemistry. इन छह डोमेन सब्जेक्ट्स के लिए भी 50 प्रश्न दिए हुए रहेंगे और उनमें से 40 प्रश्नों का उत्तर देना होगा, लेकिन इसके लिए अलॉटेड टाइम पीरियड है 60 मिनट्स। और सेक्शन थ्री में general test होता है और इसका क्वेश्चन पैटर्न हम लोग देखें। अलॉटेड टाइम 60 मिनट्स होगा, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 60 होगा और उसमें से प्रश्न 50 प्रश्नों के उत्तर देने होंगे। लेकिन मार्किंग पैटर्न सभी का समान होगा। सही उत्तर के लिए प्लस फाइव, गलत उत्तर के लिए माइनस वन और जिस प्रश्न का उत्तर नहीं दिया गया है उसके लिए जीरो।
Thank you for watching the video. अगले वीडियो में हम लोग कुछ मॉडल क्वेश्चंस एवं उनके आंसर्स की चर्चा चर्चा करूंगा। सबसे पहले मैं general test के कुछ प्रश्नों और उनके उत्तरों की चर्चा करूंगा। Thank you again.